गुद्ध मॉर्णिंग स्टुदेंट्स एंद आपका स्पीड डिस्टेंस टाइम इंपोर्टन टॉपिक है और एक के मान के चलो कि अगर आपका स्पीड डिस्टेंस टाइम का कंसेप्ट के लिए है अगर हम अगर आपकके पास कोशन आ जाता है या फिर आपके पास कोशन आ जाता हुत ट्रें पर या कोई बिकल डिवन है लाइक related question आ जाते हैं तो आप हर तरह के questions को कर सकते हो ठीक है आप बात आती है कि जब हम speed and distance की बात करते हैं तो उस case के अंदर most of the students क्या करते हैं कि हां जी कुछ formulas हैं उनका हम थोड़ी सी cramming कर लेते हैं उनके उपर based हम question कर देंगे तो मैं कहूंगी कि बिल्कुल भी अगर आप ऐसे करते हो तो एक्जाम में question जब आएगा तो नहीं कर पाओगे because nowadays tricky questions आ रहे हैं को एक्जाम के अंदर logical questions आ रहे हैं और statement को अगर हम नहीं understand कर पाते हो directly formula लगाने की कोशिश करते हैं तो उस case में question हमारा wrong हो जाता है ओके तो क्या करना आपको question की understanding होनी बहुत ज्यादा जरूरी है तो आज के class के अंदर speed distance के questions में आप लोगों के साथ में करूंगी कुछ concepts को हम clear करेंगे बिल्कुल basic से start कर रहे हूं तो जल्दी से सभी class के अंदर आजेंगे हंजी जल्दी से class में आजेए और मुझे बताए कि आवाज बिल्कुल clear आ रही है हंजी सभी को मेरी आवाज अजेए अजेए अचारी है am I audible to all of you so that जल्दी से हम class start कर दें तो देखिए अगर हम बात करते हैं time, speed और distance की time सभी को पता है speed सभी को पता है और distance सभी को पता है अब अगर हम बात करते हैं कई बार ना कुछ students तो सिरफ इस point के अंदर confuse होते हैं कि कहां पर यह distance है और यह speed है ठीक है तो जो speed है, speed का होती है, speed is finally a distance covered in a unit time period अब बात आते हैं कि हांजी वो भी distance है वो भी distance है तो फिर confuse हो जाते हैं यह लूम है या फिर यह लूम तो उस case में ध्यान रखो कि जो distance है वो unit time के अंदर जितना cover हुआ है उसको हम बोलेंगे speed ओके तो अब अगर हम definition देखते हैं तो definition देखे speed is the rate at which body or object travel to cover a certain distance, certain distance is called speed of body, speed is the distance covered by the object in unit time, unit time, unit time कुछ पी ओसकता है, this time may be 1 hour, 1 minute, 1 second, it depends, okay. तो वो क्या हो गया आपके पास में speed, time, time क्या हो गया, the duration in hours, minutes or seconds spent to cover a certain distance, that is called time and distance, simple सी बात, distance क्या हो गया, वो path है जिसको cover करना है तो the length of the path traveled by an object or a person between two places is known as distance, done. अब अगर हम बात करते हैं speed, time, distance की तो रटा नहीं लगाना किसी ने भी formulas को एक बार समझी, अगर मैं कहती हूँ कि मेरे पास में एक particular distance है, यह distance है, यह distance है मेरे पास मान लीजिए 5 km, 5 km, अब मैं एक घंटे के अंदर मान लीजिए कि 5 km का distance कवर करती हूँ, यहां से A place से B place तक जाने के लिए, मुझे time कितना लग रहे हैं? आगर मेरे पास में जो total distance है, इतना है, मैं कहा रहे हूँ, कि मुझे लग रहे हैं? है कितनी देर चलना है दो घंटे चलना है I will devote two hours तो two hours में मैं कितना distance cover कर लोंगे two hours के अंदर हम कितना distance cover कर लेंगे हाँ जी तो जो distance cover होगा वो कितना होगा पर एक घंटे में अगर मैं 5 km चल रही हूं तो जो घंटे में कितना चलूंगी 10 km पहले समझो कैसे develop हो रहा है अब बात आपती है कि यह जो distance है जो 5 km का है यह कितनी देर का है एक घंटे का है अब जो भी distance मेरा एक घंटे का है unit time period का है उसको हम क्या बोलते है speed that means what कि यह क्या है इसको हम finally क्या बोलेंगे this is 5 km per hour और you will say it speed अभी मैंने speed का आपको definition बताइए कि speed क्या है distance covered क्या था यह distance 5 km अब मैंने का है कि एक घंटे में मैं उस distance को cover कर रही हूँ जब मैं उसको एक घंटे में cover कर रही हूँ that means कि 5 km per hour और जब भी मेरे पास में distance होता है किसमें per unit time में तुसको हम क्या बोलते है speed अब अगर हम यहाँ पे बात कर दे कितना distance cover किया तो मैं क्या कह रही हूँ 5 into 2 तो यह 2 क्या था मेरे पास में 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे that means this is time okay और यह 5 क्या था हमारे पास में 5 km per hour that means this is speed तो formula क्या हुआ हमारे पास में distance is equal to what speed into time distance क्या हो गया speed into time तो कोई अलग से formula नहीं है simple देखो distance हो गया speed into time जब आपके पास distance क्या है speed into time तो अगर मुझे speed find out करने तो speed क्या होगी d t इधर नीचे चला जाएगा same way अगर मुझे time find out करना है तो time क्या हो गया distance divided by speed ओके और जब हम इस तरह से formulas की बात कर रहे हैं तो उस case में यह देखो कि जो d है अगर हम देखे तो यह सारा का सारा पहलेला है से चल रहे है that means d is directly proportional to speed directly proportional to time speed ज़ादा होगी तो ज़्यादा distance cover होगे time ज़्यादा होगा तो time distance ज़्यादा cover होगा same way जो speed है अब यहाँ पे देखो यह cross में जा रहा है cross में जा रहा है speed और time लगेगा, that means speed and time are inversely proportional to each other, ओके, यह वाला point clear है, आप देखें, यही आपके पास formulas है, क्या formulas है, कि distance क्या है, speed into time, time क्या है, distance by speed, speed क्या है, distance by time, अब जब भी आप question को solve करते हो, तो एक जो important point है, जो आपको ध्यान रखना है, वो क्या है, कि हमेशा units को same रखो, अगर kilometer, kilometer में चल रहा है, तो क्या करेंगे हम, kilometer में ही रखेंगे, या एक unit मेरे पास kilometer में, एक meter में, तो क्या करूँगे, मैं उसको same में convert कर लूँगे, same way अगर time के हम बात करें, तो time भी कहीं पर hour है, कहीं minute है, और कहीं second हमान लिजिए आपके question में, in that case, you will convert all the time period in same unit, maybe hour hour में आप convert कर लोगे, second second में आप convert कर लोगे, या फिर minute minute में convert कर लोगे, okay, clear, तो क्या है आपने पास, distance is speed into time, तो उस case के अंदर, अगर मुझे चाहिए कि distance किसमें ह अरा, kilometer में है, ठीक है, kilometer में, तो यहाँ पर जो speed है, speed भी मेरे पास में किसमें होने चाहिए, kilometer per unit, जो भी मेरे पास time given है, आर है, तो kilometer per hour, ठीक है, meter में है, तो क्या करेंगे, meter per second, इस तरह से, clear, अगर minute में given है, तो per minute, done, तो इस तरह से ही है, अगर आप हम देखते है, inversely, directly proportional तो अभी मैंने आपको formulas में बताया क्या speed is directly proportional to distance, speed is inversely proportional to time and distance is directly proportional to time. Done? इसके लिए ये भी आपको अलग से learn करने की ज़रूरत नहीं है जब हमें पता है कि हाँ formula क्या है speed into time. That means directly proportional, directly proportional. अब इसमें से कोई एक formula दूसरा ले लो. हाँ जी, cross में आ रहा है. That means what? Inversely proportional. Clear? हाँ जी, आप देखो यहाँ पे अगर हम measurement की बात करते हैं, तो सभी को पता होना चाहिए कि 1 km किसके equal है? That is 1000 meter. 1 km is equal to 1000 meter. यह मैं क्यों करवा रही हूँ? Reason being कि सभी units आपको same रखके चलनी है. ठीक है? तो अगर मानलो मेरे पास कहें पे kilometer given और मुझे उसमें meter में convert करना है, then I will multiply by 1000. Okay? Same way, hour is equal to 60 minute. 1 minute is equal to 60 second and 1 hour is equal to 3600 seconds. Okay? Now you should know the conversion. अगर मेरे पास में value क्या है? Kilometer per hour के अंदर है. And I want to convert it into meter per second. Meter per second. तो कैसे करोगे? मानली जी मेरे पास जो speed है, that is x kilometer per hour. अभी हमें convert किसमें करना है? Meter per second में. तो अब हम क्या करेंगे? इस kilometer को किसमें convert करेंगे हम? Kilometer को किसमें convert करोगे? Meter में. And 1 kilometer is equal to what? That is 1000 meter. Meter में convert हो गया. अब जो R है, R को किसमें convert करना है मुझे? seconds में. And 1 second. R is equal to what? 3600 seconds. तो यह per का मतलब क्या होता है? This is finally divided by. Okay? So कितना हो गया? 3600. That means x into 5 by 18. तो यहाँ पर ध्यान रखो कि जब भी आपके पास में speed kilometer per hour में है and you want to convert into meter per second then directly multiply by 5 by 18. Okay? Solve करने की जरूरत नहीं है. But अगर mind से skip हो जाता है कि भी 5 by 18 था या 5 by 16 था कुछ, तो simple आप उसको करके देख लो. ठीक है? क्या किया है? हमने kilometer को meter में convert कर दिया, r को second में convert कर दिया, then हमारे पास यह value हागे. Okay? Same way अगर मेरे पास value कि इसमें है? Meter per second में. Meter per second में है. Let us say S is equal to X meter per second. अभी मुझी क्या करना है? I want to convert into kilometer per hour. Kilometer per hour. Meter को kilometer में convert करेंगे. That means कि divide by 1000. Okay? Per second है. Per second मतलब क्या होगे? Second को r में convert करेंगे. r में convert करेंगे. That means कि 1 divided by what? 3600. अगर इस ही के अंदर यहाँ पर मैं लिखती हूँ. 1 divided by 3600. तो 3600 क्या होगा? उपर चला जाएगा? That means कि numerator से किसमें चला गया? यह. denominator में चला गया? यह होगे 18. That means क्या करेंगे हम? उसको multiply कर देंगे. Okay? याद करने के लिए करना क्या है? कि जब meter per second में convert करें. That means कि smaller unit में convert करें. तो 5 by 18. That means कि smaller से multiply करेंगे. Okay? जब हम bigger unit में convert करें. 18 by 5. That means कि bigger से multiply करेंगे. Okay?